मेरे प्यारे देश्वासियों नमस्कार को रोना वैस्विक महामारी के खिलाब देश्व्यापी लोगडाउन को आज नव दिन हो रहे हैं इस दोरां आप सभी ने जिस प्रकार अनुशाचन और सेवा भाव दोनों का परिचे दिया है वो अभूत पुर्व है शाषन प्रशाषन और जनता जनारदन ने मिलकर इस्थीती को अच्छे ढंग से सम्हालने का भरपूर प्रयास किया है आपने जिस प्रकार 22 मार्च रविवार के दिन कोरोना के खिलाप लड़ाई लड़ने वाले हर किसी का धन्यवाद किया वो भी आज सभी देशों के लिए एक मिसाल बन गया। आज कई देश इसको दोहरा रहे हैं जनता करफ्यू हो गंटी बजाने थाली बजाने का कारकम हो इन्होंने इस चुनावति पुन समय में देश को इसकी सामुहिक शक्ति का एसास कराया। यह भाव प्रगट हुआ कि देश एक होकर कोरोना के खिलाप लड़ाई लड़ सकता है। अब लॉकडाउन के समय में देश की आप सभी की यह सामुहिकता चरितार्थ होती नजर आ रही है। साथियों, आज जब देश के करोडों लोग घरों में हैं, तब किसी को भी लग सकता है कि वो अकेला क्या करेगा। कुछ लोग ये भी सोच रहे होंगे कि इतनी बड़ी लड़ाई को वो अकेले कैसे लड़ पाएंगे। ये प्रश्ण भी मन में आते होंगे कि कितने दीन ऐसे और काटने पड़ेंगे। साथियों, ये लॉकडाउन का समय जरूर है, हम अपने अपने घरों में जरूर है, लेकिन हम में से कोई अकेला नहीं है। 130 करोड देश वास्यों की सामुहिक शक्ति हर व्यक्ति के साथ है, हर व्यक्ति का संबल है। समय समय पर देश वास्यों की इस सामुहिक शक्ति की व्राड़ता, इसकी भव्यता और इसकी दिव्यता की अनुभूति करना आवशक है। साथियों, हमारे यहां माना जाता है कि जनता जनारदन इस्वर का ही रूप होती है। इसलिए जब देश इतनी बड़ी लड़ाई लड़ रहा हो, तो ऐसी लड़ाई में बार बार जनता रूपी महाशक्ति का दिराट स्वरूप का साक्षात करते रहना चाहिए। यह साक्षात कार हमें मनोबल देता है, लक्ष देता है और उसकी प्राप्ति के लिए उर्जा भी देता है, हमारा मार्ग और अधिक स्पष्ठ करता है। साथियों, कोरोना महामरी से फैले, अंदकार के बीच हमें निरंतर प्रकाश की और जाना है। जो इस कोरोना संकट से सबसे ज़्यादा प्रभावित है, हमारे गरीब भाई बहें, उन्हें कोरोना संकट से पैदा हुई निरासा से आशा की तरफ ले जाना है। इस कोरोना संकट से जो अंदकार और अनिस्चित्ता पैदा हुई है, उसे समाप्त करके हमें उजाले और निस्चित्ता की तरफ बढ़ना है। इस अंदकार में कोरोना संकट को पराजित करने के लिए हमें प्रकास के तेज को चारों दिशाओं में फैलाना है। और इसलिए इस संडे 5 एप्रिल को हम सब को मिलकर कोरोना के संकट के अंदकार को चुनोती देनी है। उसे प्रकाश की ताकत का परिचय कराना है। इस 5 एप्रिल को हमें 130 करोड देश्वासियों की महा शक्ति का जागरन करना है। 130 करोड देश्वासियों के महा संकल्प को नई उचाईयों पर ले जाना है। 5 एप्रिल रविवार को रात नौ बजे मैं आप सबके नौ मिनिट चाहता हूँ। ध्यान से सुनिएगा। 5 एप्रिल को रविवार को रात नौ बजे गर की सभी लाइटे बंद करके घर के दरवाजे पर या बालकनी में खड़े रहकर दो मिनिट तक जरूर जलाएं। और उस समय यदि घर की सभी लाइटे बंद करेंगे। चारों तरब जब हर व्यक्ति एक-एक दिया जलाएगा तब प्रकास की उस महाशक्ति का एसास होगा। जिसमें एक ही मकसद से हम सब लड़ रहे हैं यह उजागर होगा। उस प्रकाश में उस रोशनी में उस उजाले में हम अपने मन में यह संकल्प करें कि हम अकेले नहीं है। हम अकेले नहीं है। कोई भी अकेला नहीं है। 130 करोर देशवासी एकी संकल्प के साथ कृत संकल्प है। साथियों मेरी एक और प्रात्ना है। इस आयोजन के समय किसी को भी कहीं पर भी इखठा नहीं होना है। रास्तों में, गलियों में या महलों में नहीं जाना है। अपने घर के दरवाजे बालकनी से ही इसे कर रहा है। सोशल डिस्टंसिंग की लक्षवन देखा को कभी भी लांगना नहीं है। सोशल डिस्टंसिंग को किसी भी हालत में तोड़ना नहीं है। कोरोना की चैन तोड़ने का यही रामबान इलाज है। इसलिए पांच एप्रिल रभिवार को रात नव बजे कुछ पल अकेले बैठकर माभारती का स्मरण कीजिए। एक सो तीस करोर देश्वास्यों के चहरों की कलपना कीजिए। एक सो तीस करोर देश्वास्यों की सामुईक्ता इस महासक्ति का एसास कीजिए। यह हमें संकट की इस घड़ी से लड़ने की ताकत देगा। और जीतने का आत्म विश्वास भी। हमारी यहां कहा गया है। उत्साहो बलवान आरिय न अस्ति उत्साह परंबलं। स उत्साहस्य लोकेशों न किंचिक अपी दुल्लभं। यानि हमारे उत्साह हमारी स्पिरीड से बढ़कर के दुनिया में कोई फोर्स नहीं होता है। दुनिया में ऐसा कुछ भी नहीं है जो हम इस ताकत से हासिर न कर पाएं। आईए। साथ आकर साथ मिलकर करोना को हराएं। भारत को विजयी बनाएं। बहुत बहुत धन्यवाद। आईए।